वहीं 36 गाह में लोगसभा चुनाओं खत्मों होने के बाद मंत्री टंका राम वर्मा का एक बयान सामने आया है आपको बता दे कि मंत्री टंका राम वर्मा ने कहा कि NDA को बहुमत मिला है मोदी जी ही इसी बार प्रधान मंत्री पद की शपत लेंगे इसके तहट ही लोगसभा में T.S. दिहंदेव कम नजर आने वाले हैं और सवाल पर मंत्री वर्मा ने यह भी कहा कि यह कॉंग्रेस की अंद्रूनी बात है आधुनिक मामला है हम तो अपनी जीत का कारण मानते हैं उन्होंने कहा कि मोधी जी के गारंटी और विश्नु का सूशासन जो योजना आई थी उन्हें शक्त प्रतिशत लोगों तक पहुंचाया है उसी की वज़ा से भाजपा की जीत हुई है इसी क्रम में कैबिनेट में बदलाओ को लेकर वर्मा ने कहा कि इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता यहां हमारे नेता और हमारे हाई कमान इस पर निर्ड़े लेंगे हम लोग तो छोटे से कारे करता है जो जिम्मेदारी दे रहे थे उसी को निभाते है हमारे जो विष्णु देशाय जी का सुसासन है और मोदी जी का जो गरेंटी है उनका असर 36 गड़ में बहुत अच्छा रहा जन जन तक जनाओं का लाप पहुचा है और भारती जनता पार्टे के पक्ष में लोगों ने मद्दान किया है